दोस्तों नमस्कार, आज मैं बात करने वाला हूँ JBT TET की। JBT TET का एग्ज़ाम 25 अगस्त 2020 यानी कि आज हुआ है। इसको हमने सॉल्व करने की कोशिश करी है। हमारी कोशिश है कि 100% एक्यूरेसी हो, तो हम इससे पहले भी बहुत सारे एग्जाम्स में 100% एक्यूरेसी अचीव कर सक कर चुके हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें बताइए कि आपके कितने नंबर इसमें बन रहे हैं। आप सेक्शनल वाइज हमें बता सकते हैं और पूरे के पूरे जो एग्जाम है उसमें भी बता बता सकते हैं। इससे पहले हम मैथ्स का वीडियो ऑलरेडी चेक कर अपलोड कर चुके हैं, उसको आप चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले जो मैं यहाँ पर सीरीज़ की बात करने वाला हूँ वो है सीरीज़ ए। तो सीरीज़ ए को मैं डिस्कस करने वाला हूँ। सीरीज़ ए में सबसे पहला जो सवाल था वो थर्टी फर्स्ट नंबर से शुरू हुआ था। थर्टी फर्स्ट में क्या था? I first met him dash year ago, an year ago. A इसका आंसर है एन ईयर अगो। उसके बाद जो दूसरा है, where is the boy about dash you are speaking, whom, whom you were speaking about, यहां पर भी इसका ए है। थर्टी थ्री में he hanged himself with a piece of cloth, यहां पर इसका जो है वो सी होगा, विद। उसके बाद जो अगला है वो है थर्टी फोर्थ। थर्टी फोर्थ में क्या होगा? She writes slowly dash but slowly but neatly, तो इसका आंसर क्या होगा? डी यहाँ पर आंसर है। उसके बाद थर्टी फिफ्थ में फिशी जो एक शब्द होता है उसका सिनोनिम आपको बताना है। फिशी का मतलब होता है सस्पिशियस, जिस पे आपको संदेह हो, जो बिल्कुल कॉन्फिडेंट नहीं होता। Something is fishy about something, मतलब कि किसी बात पे सस्पिशन यानी संदेह होना। इसका जो आंसर था वो था ए। I hope आपने मार्क कर लिया है। अब अगले इसमें जाते हैं। अब अडोर, अडोर होता है किसी को पसंद करना, तो उसका एंटोनिम यानी कि उल्टा क्या होगा, वो होगा डिसलाइक करना। This is very simple. तो अगर आप अभी तक वीडियो में बने हुए हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आपके जो भी दोस्त जिन्होंने एग्जाम दिया है या देने वाले हैं, इसकी तैयारियां कर रहे हैं, उन सब के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको एक आइडिया हो जाए कि किस तरह से इस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है। और हमारे जो वीडियोज़ है सब्सक्राइब करके आपको आसानी से मिल जाएंगे हिमाचल जी के और सब इन सब में। उसके बाद थर्टी सेवन्थ है ओएसिस। ओएसिस होता है डेजर्ट में अगर आपको कोई ऐसी जगह मिल जाए जहां पर आपको हरा भरा दिखे, तो यहाँ पर क्या है, a shady fertile place in deserts. तो इसका संबंध मरुस्थल से है, ऐसी जगह जहां पर थोड़ा बहुत फर्टिलिटी यानी कि थोड़ी उपजाऊ क्षमता होती है, उसको हम ओएसिस कहते हैं। तो इसका जो आंसर है वो है बी। लायन शेयर क्या होता है? लायन शेयर मतलब कोई भी हिस्से में अगर आपको लायन शेयर मिले तो आपने मतलब सबसे ज्यादा उठाया। तो यहाँ पर है a big share of something, इसका जो आंसर है वो है डी, थर्टी एट, यानी कि सीरीज ए को डिस्कस कर रहा हूं, आप ध्यान रखिएगा, अपनी सीरीज के साथ इसको मैच कीजिए। उसके बाद जो थर्टी नाइन है, close the window, change into passive voice. Passive voice में let let the window be closed, इसका जो ए आंसर होगा। उसके बाद choose the correct sentence from the given options. तो यहाँ पर आपको देखना है he reported the matter to the police. यहाँ पर दो ही जो सेंटेंस थे उसमें आपको डिस्प्यूट होना चाहिए था। एक है ये he inform the matter to the police. तो मोस्टली हम क्या करते हैं, पुलिस के केस में हम रिपोर्ट करते हैं, पुलिस को हम रिपोर्ट करते हैं। उसके बाद forty first, father of English drama the great William Shakespeare, जिन्होंने हैमलेट लिखा था, ऐसे बहुत सारे प्लेज लिखे थे। तो इसका आंसर जो है वो ए होगा। जैसे हमने बोला फोर्टी का क्या होगा, C, he reported the matter to police. Forty one जो he who is known as the father of English drama, तो आंसर है विलियम शेक्सपियर। उसके बाद द गाइड एक बहुत ही फेमस किताब थी, इसके जो ऑथर थे उसका नाम था आर के नारायण। इसका जो आंसर है वो है सी। ठीक है, उसके बाद माइम जो है, इसको माइम पढ़ते हैं, बहुत सारे लोग मीमे पढ़ते हैं, आप कुछ भी पढ़िए ब्रिटिश और अमेरिकन इंग्लिश के हिसाब से, पर यहाँ पर हमारा जो गोल है वो है इसको आंसर करना। ये यहाँ पर एक तरह का प्ले होता है जिसमें आप एक स्टोरी बताते हैं सिर्फ जेस्चर से, आप कुछ बोलते नहीं हैं, उसको माइम कहते हैं। तो इसका जो आंसर है वो है बी। आई होप आपने मिला दिया है। तो अगर आपने अभी भी लाइक नहीं किया है तो हम हमें लाइक करके बताइए कि आप हमारी जो मेहनत है उसकी कदर करते हैं और पसंद करते हैं, ताकि हम और ऐसे वीडियोस बनाते रहें। उसके बाद आता है money makes the mare go, ये बहुत आसान था, फोर्टी फोर का सी। उसके बाद a little knowledge is a dangerous thing, I don't think कि ऐसा कोई इंसान होगा जिसको ये नहीं आता होगा, तो डेंजरस थिंग भी हो गई। उसके बाद फोर्टी सिक्स में चलते हैं, he is not dash clever as clever as, तो यहाँ पे होगा B. Forty seven, you will win the first prize, ठीक है, यहाँ पे लिखा you will win the first prize if, अगर आप पहला प्राइज जीतोगे, इफ यू वर्क हार्ड, अगर आप वर्क हार्ड करोगे तभी तो जीतोगे। तो इसका जो आंसर है वो है C. Forty eight, hurry up dash you will be late, hurry up और यू विल लेट, अगर आप जल्दी नहीं करोगे तो लेट हो जाओगे। ठीक है, तो ये हो गया फोर्टी एट। फोर्टी नाइन का I waited for him dash until he arrived, ठीक है, उसके बाद हो गया पचास। यहां पर आपको बताना है ऑपोजिट, मोस्ट ऑपोजिट। वैसे तो एक्टिव के सभी है, लेजी भी हो सकता है, लेथार्जिक भी हो सकता है, पैसिव भी हो सकता है। एक्टिव का यहां पर मेरे हिसाब से होना चाहिए इनएक्टिव, हालांकि ये सभी है। मोस्ट क्लोज इज इनएक्टिव, बिल्कुल ही इनएक्टिव हो आप। एक्टिव इनएक्टिव बहुत आसान है रिलेट करना, पैसिव भी हो सकता है, यहाँ पर डिसाइड करेंगे जो आप जिन्होंने क्वेश्चन डाला वो करेंगे, बट हमारे हिसाब से मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर है इनएक्टिव। ठीक है, उसके बाद आपने बताना है most opposite to always, always होता है हमेशा, नेवर होगा कभी नहीं, तो इसका आंसर हो गया बी। उसके बाद पचास, यहाँ पर है exactly same as the beautiful. हम बहुत सारे कमेंट करते हैं फेसबुक पे इस तरह के, तो हमें पता होना चाहिए कि ब्यूटीफुल जैसा होता है pretty, P R E T T Y, इसका आंसर है ए। फिफ्टी टू।
आप एक काम कीजिए, हमारे फेसबुक पेज पे जाइए, उस फेसबुक फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। एग्जाम से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है हम सारी की सारी शेयर करते हैं वहाँ पर, तो आई डोंट थिंक कि आप वहाँ से कुछ मिस कर पाओगे। और इंस्टेंटली हम सब फेसबुक यूज़ करते हैं तो वहाँ पर आपको आसानी से चीज़ें मिल जाती हैं, आपको इन्फॉर्मेशन हम प्रोवाइड कराते हैं। उसके बाद यहाँ पर है ऐसा शब्द बताइए जो एग्जैक्टली सेम है फनी। फनी मतलब ह्यूमरस, ह्यूमरस, फनी ए। तो ये तो हो गए 53 तक। अब बताना है ईडियम और फ्रेजेस में। तो यहाँ पर ग्रीन आइड फ्रेंड्स तो वो होते हैं जो आपसे जेलस होते हैं। हम, हमें उन दोस्तों से दूर रहना चाहिए who are green eyed friends, मतलब जेलस फ्रेंड। तो यहाँ तो ऑब्वियसली हैंडसम फ्रेंड से क्यों दूर रहना है, रिच से क्यों रहना है और एंथुजियास्टिक फ्रेंड से क्यों दूर रहना है। तो ये जो था आसान था, इसका जो आंसर है ए, जेलस फ्रेंड्स। उसके बाद 55 हेयर ब्रेथ एस्केप, मतलब नियर एस्केप हो गया, हेयर ब्रेथ, ठीक है, हेयर की ब्रेथ के बराबर आपने नैरोली एस्केप करना हो गया ए, ठीक है, he had hair breadth escape from an accident, तो इसका आंसर ए है। उसके बाद 56 की तरफ चलते हैं। 56 में हो गया all his effort ended in smoke, मतलब उसके सारे जो एफर्ट थे वो धुएँ में हो गए, मतलब केम कम टू नथिंग, कुछ भी नहीं हुआ उसके सारे एफर्ट्स का। तो यहाँ पर जो आंसर है वो डी होगा। उसके बाद 57 Ram decided to bury the hatchet, तो यहाँ पर है बरी द हैचेट का मतलब है कि भाई पुराने जो आपके डिफरेंसेस थे उसको भूलकर एक नई शुरुआत करना, तो इसका आंसर होगा ए, टू मेक पीस। उसके बाद 58 Gopal is a different student, he is often all at sin. All at sin मतलब डिफरेंट स्टूडेंट है वो हमेशा क्या होता है, कंफ्यूज्ड रहता है, he is often all at sea, ठीक है, तो ये कंप्लीटली कंफ्यूज्ड ए इसका आंसर होगा। उसके बाद 59 who said English is our major window to the window on the modern world, ये जो शब्द थे वो पंडित नेहरू के थे, जवाहरलाल नेहरू जो भारत के पहले प्राइम मिनिस्टर भी थे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आया कि William Shakespeare was a great, क्या था उनका स्पेशलिटी क्या थी, वो ड्रामा लिखते थे, जैसे हैमलेट उनका बहुत फेमस ड्रामा है, तो उसमें आपने जूलियो और रोमियो और जूलियट की कहानी जो सुनी होगी, तो उनका नाम, वो थे ड्रामेटिस्ट, वो ड्रामा लिखते थे, ऑल्दो थोड़ी बहुत उन्होंने पोएट्री भी लिखी है, but he is mostly renowned for drama, मतलब प्लेज लिखते थे बहुत सारे। तो इंग्लिश का सेशन में बस इतना ही। आप हमें बताइए आपको ये वीडियो किस तरह से लगा, कैसा लगा हमें बताइए, और साथ ही हमें बताइए कि हम किस तरह के वीडियोस आपके लिए लाए, JBT वालों के लिए स्पेसिफिकली आप क्या चाहते हैं कि किस तरह की सीरीज लाएं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी कंटेंट रिलेटेड होगा, पढ़ाई से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो फेसबुक पेज पर मिलती है। पढ़ाई से रिलेटेड जो आपको सामग्री चाहिए, इंपॉर्टेंट लेक्चर्स चाहिए, हिमाचल जी के जो भी है वो सब हम यूट्यूब पर डालते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, हम किसी और वीडियो में मिलेंगे, हो सकता है JBT का हो, हो सकता है किसी और सब्जेक्ट का हो, तो किसी और पेपर का हो। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आए। Thank you so much for watching this.